के दौरान। लेकिन इस पूरी चर्चा में हमारे साथ कौन कौन है, पहले मिल लेते हैं उन मेहमानों से। तो सबसे पहले हम स्वागत करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं राजनीतिक विश्लेषक के रूप में मुरारी मिश्रा जी, बहुत स्वागत है आपका। कांग्रेस का पक्ष रखने के लिए हमारे साथ जुड़ रही हैं शिल्पा देवांगन जी, बहुत स्वागत है आपका। और हमारे साथ बीजेपी का पक्ष रखने के लिए रितेश मोहरे जी, बहुत स्वागत करते हैं आपका। तो तीनों मेहमानों का स्वागत है। और जैसे कि हमने बताया कि सुबह से हम इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि जहां पर चुनाव है उसमें राजनांदगांव तो है ही है, सबकी निगाहें बस्तर में है और बस्तर में दो महत्वपूर्ण लोगों ने वोट करने के बाद जो दावा किया उसी पर चर्चा शुरू करते हैं। पहले कांग्रेस का पक्ष ले लेते हैं। शिल्पा जी, वोटिंग हो रहा है, पूरे 20 सीटों को लेकर दावे लगातार सामने आ रहे हैं, वोटिंग अपनी जगह है, आप लोगों को क्या लगता है ये इलाका ऐसा है, ये 20 सीटों में जहां पर अलग फैक्टर काम करेगा जो दूसरे चरण की सीटों से अलग है, क्या लग रहा है, क्या आप लोगों के पक्ष में जाएगा, किस तरीके के दावे करेंगे इन सीटों में आप?
जी नमस्कार। लोकतंत्र के इस महापर्व में बस्तर की जो जनता है, बस्तर वासी हैं, वो बहुत जागरूक और उत्साहित नजर आ रहे हैं। आज का माहौल और आज का नजारा देखकर लग रहा है कि सुबह से ही, जब से मतदान शुरू हुआ है तब से ही पब्लिक जो है आकर अपना अधिकार उपयोग करने के लिए उत्साहित है। बड़े ही हर्षोल्लास का माहौल दिख रहा है और जनता के चेहरे पे हंसी दिख रही है। ये हंसी इसलिए, ये खुशी जो है इसीलिए नजर आ रही है क्योंकि बस्तरवासी जिस काम को चाहते थे वह काम कांग्रेस ने पिछले पांच सालों में करके दिखाया है। कांग्रेस की सरकार ने, भूपेश सरकार ने बस्तर वासियों का विश्वास जीता है, भरोसा जीता है। जल जंगल जमीन पर आदिवासियों को उनका अधिकार देने का काम कांग्रेस की सरकार ने किया है। ये जनता, हर जन जन, हर बच्चा बच्चा ये जानता है क्योंकि कांग्रेस की सरकार ने जमीनी स्तर पर लोगों को लाभान्वित किया है। ऐसी योजनाएं बनाई हैं जिसमें आर्थिक रूप से हमारे किसान भाई सशक्त हुए हैं, हमारे मजदूर भाई सशक्त हुए हैं, महिलाएं सशक्त हुई हैं। चाहे बच्चे बच्चे की भी बात कर लूं तो हमारे बस्तर के क्षेत्र में, सुदूर अंचल क्षेत्र के बच्चे भी आज अंग्रेजी माध्यम स्कूल में पढ़ रहे हैं क्योंकि स्वामी आत्मानंद स्कूल खोलने का काम कांग्रेस की सरकार में हुआ है। तो बच्चे अच्छे से अच्छी अंग्रेजी माध्यम शिक्षा और अंग्रेजी बोलने का जो कार्य कर रहे हैं वो कांग्रेस के सरकार के भरोसे कर रहे हैं। तो भरोसा बरकरार है, लोगों में उत्साह है और निश्चित रूप से भूपेश है तो भरोसा है का नारा जनता जो दे रही है, हम निश्चित रूप से बस्तर की सीटों पर अपना जो लक्ष्य है विजय का वो जरूर प्राप्त करेंगे।
तो भरोसे से है कि उनको समर्थन मिलेगा और भरोसे की वजह भी अभी शिल्पा जी ने बताई, जिसमें शिक्षा के क्षेत्र में किया गया काम, मजदूरों किसानों के लिए किया गया काम प्रमुख फैक्टर के रूप में सामने आया है। हम इसकी प्रतिक्रिया ले लेते हैं। बीजेपी से रितेश मौर्य जी हमारे साथ मौजूद है। रितेश जी, ये काम।